Hello everyone, welcome to my channel Moistar's Lecture बच्चों, आज मैं आपके लिए class 9th से lines and angles 6th chapter जो के NCRT के exercise 6.1 का 4th question लेके आया हूँ देखें, क्या दिया हुआ है? If x plus y is equals to w plus z आपको एक figure दिया हुआ है यहाँ पे जिसमें बोला है कि x plus y is equals to w plus z यह आपको relation given है, ठीक है? तो आपको proof करना है, then aob is a line यह आपको proof करना है कि aob जो होगी, वो एक line होगी तो बच्चों देखें, line होगी, अब line proof करनी है तो अब मैं यह तो नहीं बोलूँगा न कि यहाँ पे जो है, एक drawing का तो चलनी डाय कि सर मैंने straight line बना दिये, तो aob एक line है मुझे यहाँ पे एक property जो है, इसकी proof करनी होगी अचा आप ध्यान दीजे, मैंने आपको linear pair of angle पढ़ाई थी थियोरम, उसमें क्या बताया था? कि अगर यह एक straight line होती है, तो इसके दो adjacent angles का sum 180 degree होता है उसका converse क्या होगा? अगर मैं कैसे भी proof कर दूँ कि X plus Y, इन दोनों adjacent angles का sum 180 है तो यह proof हो जाएगा कि AOB is a line segment सही है? तो हम हमें यह proof करना है तो देखिए, given हमें दिया क्या हुआ है? हमें यहाँ पे दिया हुआ है कि X plus Y is equals to W plus Z ठीक है? यह given है, हमें proof क्या करना है? To prove, हमें proof करना है AOB is a line AOB एक line है, यह हमें proof करना है construction की जरूरत नहीं है proof देखेंगे सीधा बच्चों, हम यह जानते हैं कि एक point के around, यह point आप देख रहा है? ओ, यह दिया हुआ है point के around सारे angles का जो sum होता है, वो 360 degree होता है आप लेखेंगे इसे we know that we know that the sum of all the angles around a point is 360 degree यह वाला example 3 में था, जो मैंने आपको proof करवाया था है, अब अगर 360 degree होता है, तो बच्चों, यहाँ पे सारे जो angles हैं, यानि कि X plus Y plus W plus Z is equals to कितना हो जाएगा? 1, sorry, कितना हो जाएगा? 360 degree ठीक है बच्चों? अब यहाँ से देखिए, मुझे X plus Y को तो proof कर रहा है 180, जो मैंने target set कराया, X plus Y as it is लिख दिये, bracket लागा के बच्चों, यहाँ से आप देख रहे हैं, W plus Z यह W plus Z मुझे किसके equal दिया है, given मैं, X plus Y तो क्या मैं यहाँ पे X plus Y लिख लूँ, इन दोनों की जगे replace कर लिया है मैंने और आप reason आगे देंगे यह आया कहां से, since कहां से आया यह, given क्योंकि यह चीज हमें given है, तो बच्चों X plus Y और X plus Y टोटल हो गया 2 X plus Y ठीक है बच्चों? ट्वाइस हो जाएगा न, 2 X और 2 Y तो 2 फिर से common ले लिया 2 से यह cancel हो जाएगा, तो बच्चों X plus Y कितना आगया? 180 degree, X plus Y आगया 180 degree, और मैंने अभी आपको यही बताया था, कि if the sum of two adjacent angles is 360 degree, then it is a line therefore आप लिख देंगे, AOB is a line, तो यहाँ पे AOB क्या मानी जाएगी, line, क्योंकि इसके 2 adjacent angles का sum कितना आ रहा है 180 degree, ठीके students I hope आपको यह 4th question cover हो गया होगा, clear हो गया होगा समझ में आ गया होगा, अगर आपको अच्छा लगा हो तो please like करे, thank you